Hello everyone, welcome to MYUPSC. Rajasthan Assistant Professor की रेगुलर बेसिस पे प्रिपरेशन करवा रहे हैं। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, अगर टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है तो कंपाइलेशन अवेलेबल है पीडीएफ्स का, वो भी आप पढ़ सकते हैं। इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वेबसाइट पे जाके टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, या इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। पांच टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, पांच पार्ट कहेंगे, एक्चुअली एक, एक पार्ट में काफ़ी टॉपिक होते हैं। तो और आज जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स का सेक्शन है छठा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद देखिए ये जो पोर्ट, अ, आज डिस्कस करेंगे इससे मिनिमम एट टू टेन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट लेके आएंगे वो होगा जिसका आपको सबको, अ, इंतज़ार होगा, नेक्स्ट एक दो दिन में ही पिछले एक साल का करंट अफेयर्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग और आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए जो भी करंट अफेयर्स आपके इंपॉर्टेंट हैं टॉपिक्स, वो करंट अफेयर्स का पिछले एक साल का करवाया जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, एक एक करके हम डिस्कस कर सक-, करते हैं और ये सारे ही आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से करवाए जा रहे हैं, सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। वेबसाइट जरूर विजिट कीजिएगा एक बार, आपको यहाँ पे काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी फ्री में। पहला जो टॉपिक है राजस्थान का सामान्य परिचय। राजस्थान है, इसका जनरल इंट्रोडक्शन देखते हैं। एरिया वाइज बात करें तो क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। और ये कब बना है सबसे बड़ा राज्य? पहले मध्य प्रदेश हुआ करता था, लेकिन जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो गया उसके बाद राजस्थान सबसे बड़ा राज्य हो गया क्षेत्रफल की दृष्टि से, एरिया वाइज। टोटल जो एरिया है राजस्थान का इतना है, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस स्क्वायर किलोमीटर। और देश का जो टोटल एरिया है उसका ten point four one percentage है। ये पूछा जाता है कई बार एग्जाम में डायरेक्टली या फिर स्टेटमेंट बेस कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत है, और आपको दे दिया जाता है कि राजस्थान का कुल क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का इतना है, तो आपको ये ध्यान रखना है टेन पॉइंट फोर वन। कई बार स्टेटमेंट बेस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखोगे तो आपको मिलेगा कि ये भी स्टेटमेंट में दिया गया है कि इनमें से कौन सा सही है गलत है। राजस्थान की तुलना की जाए तो श्रीलंका से पांच गुना है एरिया वाइज, चेकोस्लोवाकिया से तीन गुना है, इजराइल से सत्रह गुना है राजस्थान की बात हो रही है, इंग्लैंड से डबल है और जापान की तुलना में राजस्थान कुछ ही छोटा है, जापान से थोड़ा कम है राजस्थान का एरिया। ये कुछ कंट्रीज हैं जिनका स्टेटमेंट बेस ये पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। श्रीलंका से पांच गुना, चेकोस्लोवाकिया से तीन गुना, इजराइल से सत्रह गुना, इंग्लैंड से दुगना और जापान के लगभग बराबर ही है, थोड़ा छोटा है। इसमें आपको वही पॉइंट करवाए जा रहे हैं जो सिर्फ to the point exam point of view से इंपॉर्टेंट है, अननेसेसरी नहीं बताया जा रहा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, राज ऋग्वेद में राजस्थान को क्या नाम दिया गया है? तो ऋग्वेद में वैदिक काल में, वैदिक काल में जो ऋग्वेद है उसमें राजस्थान को ब्रह्मव्रत कहा गया है। रामायण में वाल्मीकि ने राजस्थान को मरु का अंतर कहा है। ये दोनों क्वेश्चन पहले पूछे गए हैं और लगातार राजस्थान के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। राजस्थान शब्द का सबसे पहले प्राचीनतम उपयोग कहाँ किया गया है? ये शिलालेख जो इंस्क्रिप्शन है, सिरोही का इंस्क्रिप्शन, उसमें किया गया है। इसको बसंतगढ़ इंस्क्रिप्शन के नाम से जानते हैं। तो राजस्थान शब्द का जो प्राचीनतम उपयोग है वो विक्रम, ये जो सिरोही का है बसंतगढ़ शिलालेख, इसमें मिलता है। जिस जॉर्ज थॉमस की हम बात करते हैं वो आयरलैंड के रहने वाले थे और उन्होंने ही राजस्थान का जो अभी प्रेजेंट पार्ट है उसको राजपूताना की संज्ञा दी थी। और इस, इस बात का उल्लेख है जो एक विलियम फ्रैंकलिन की बुक है military memory of mister George Thomas, उसमें इस बात का जिक्र है। उन्होंने राजपूताना की संज्ञा इस पार्ट को दी है जो भी प्रेजेंट में है। 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। वो किस लिए मनाया जाता है? क्योंकि 30 मार्च 1949 को जो चार बड़ी रियासतें थी, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर, उस टाइम की जो प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे, बड़ी रियासतें, वो उनका विलय हो गया था और एक बृहद राजस्थान का गठन हुआ था, ग्रेटर राजस्थान जिसको कहते हैं, वो बना था 30 मार्च 1949 को और 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। 26 जनवरी को जब कॉन्स्टिट्यूशन बना है तो इसको कॉन्स्टिट्यूशनली विधिवत रूप से राजस्थान स्वीकार कर लिया गया है। राजस्थान के पहले राज प्रमुख कौन थे? तो ये जयपुर के महाराजा थे सवाई मान सिंह, ये सबसे राज प्रमुख थे राज, राज्य के पहले। पहले प्रधान मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री बने थे ये, जो कई बार प्रधानमंत्री के नाम से पूछ लिया जाता है और कई बार मुख्यमंत्री के नाम से। लेकिन जब आम चुनाव हुए, ये बिना चुनाव के बने थे और 1952 में जब आम चुनाव हुए उसके बाद में जो निर्वाचित, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन में निर्वाचित लिखा हुआ है तो टीकाराम पालीवाल इसका करेक्ट आंसर आएगा। पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री श्री टीकाराम पालीवाल थे। नवंबर फर्स्ट 1956 को ये राज्य पुनर्गठन हुआ था और उसके बाद में जो राज प्रमुख का पद था वो समाप्त कर दिया था और उसके बाद में राज्यपाल का पद बना दिया था, राज प्रमुख की जगह जगह राज्यपाल।
सरदार गुरुमुख निहाल सिंह राजस्थान के पहले राज्यपाल थे और मोहनलाल सुखाड़िया राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री थे। कब की बात हो रही है? राजस्थान के पुनर्गठन के बाद की, 1956 के बाद की। क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें दिया जाता है बाकायदा आपको, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। क्वेश्चन में दिया जाता है कि राज्य पुनर्गठन के बाद पहले मुख्यमंत्री कौन थे या राज्यपाल कौन थे। 2011 में जो लास्ट सेंसस हुई थी उसके अकॉर्डिंग राजस्थान की जनसंख्या इतनी है और ये देश की जनसंख्या का 5.67% है। अभी 2023 में दिसंबर में जो ये, ये रिजल्ट आए, इलेक्शन हुए हैं अभी रिसेंटली, चौदहवें मुख्यमंत्री बने हैं राजस्थान के ये श्री भजनलाल शर्मा। अभी प्रेजेंट में ये हैं, चौदहवें मुख्यमंत्री हैं, ये ध्यान रखना आपको। अब बात करते हैं स्टेट सिंबल्स की, राज्य के प्रतीक चिन्ह। एक क्वेश्चन अक्सर यहाँ से पूछ लिया जाता है, राज्य का जो स्टेट सिंबल है, राज्य वृक्ष, स्टेट ट्री कौन सा है? स्टेट ट्री है ये खेजड़ी का वृक्ष है। रेगिस्तान का गौरव या थाल का, थार का कल्प वृक्ष भी इसको कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना आपको, रेगिस्तान का गौरव या थार का कल्प वृक्ष खेजड़ी को ही कहा जाता है। और इसको 1983 में स्टेट ट्री घोषित किया था, राज्य वृक्ष घोषित किया था 1983 में। ये इसका साइंटिफिक नेम है प्रोसेसिप सिनेरेनियो, सिनेरेनियो ये इसका साइंटिफिक नेम है। खेजड़ी वृक्ष पे ये डाक टिकट भी जारी हो चुका है पर्यावरण दिवस के अवसर पे 5 जून 1988 में। खेजड़ी के ज़्यादातर शेखावाटी एरिया में है, लेकिन पर्टिकुलर जिले की बात करें तो नागौर जिले में सबसे ज़्यादा खेजड़ी के वृक्ष पाए जाते हैं और इस वृक्ष की पूजा विजयदशमी या दशहरे पे होती है। खेजड़ी के वृक्ष के नीचे जो गोगा जी हैं या झुंझार बाबा है, उनका मंदिर या थान बना होता है। ये परंपरा है, शेखावाटी में ज़्यादा पाए जाते हैं। अभी बात कर रहे हैं हम स्टेट ट्री खेजड़ी की। खेजड़ी के लिए राज्य में सबसे पहले जो बलिदान सेक्रीफाई किया था वो अमृता देवी ने किया था उन्नीस सत्रह सौ तीस में। और अमृता देवी ये जोधपुर के खेजड़ली गांव में अमृता देवी के साथ तीन सौ तिरसठ लोगों ने ये बलिदान दिया था। तो ये काफी बड़ा बलिदान दिया था इन्होंने। और इसी के इस समय जब ये बलिदान हुआ उस टाइम पे जोधपुर के शासक थे अभय सिंह, और अभय सिंह के आदेश पे गिरधर दास ने इन लोगों की हत्या कर दी गई थी। तीन सौ तिरसठ लोग अमृता देवी के साथ। अमृता देवी हैं, ये विश्नोई संप्रदाय से, विश्नोई समाज से थी और इनके पति थे रामोजी विश्नोई। विश्नोई संप्रदाय है। इस बलिदान को साका या खडाना कहा जाता है। जो ये बलिदान दिया इन्होंने खेजड़ी के वृक्ष के को बचाने के लिए, उसको साका या खडाना कहते हैं विश्नोई संप्रदाय के लोग। 12 सितंबर को हर साल खेजड़ली दिवस मनाया जाता है और सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी 12 सितंबर 1978 से।
और वन्य जीव संरक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ जो पुरस्कार दिया जाता है वो यही है, अमृता देवी वन्य जीव पुरस्कार। और इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे से, लगातार अमृता देवी वन्य जीव पुरस्कार दिया जाता है। इसमें पचास हजार रुपये दिए जाते हैं और संस्था को दिए जाते हैं, अगर कोई इंस्टीट्यूट इसमें इन्वॉल्व है तो, और कोई पर्सन है तो पच्चीस हजार रुपये दिए जाते हैं। सबसे पहला जो अमृता देवी वन्य जीव पुरस्कार दिया था ये पाली के थे गंगाराम बिश्नोई, इनको दिया गया था। अभी रिसेंटली राजस्थान सरकार ने जीव जंतु कल्याण बोर्ड था, उसका नाम अमृता देवी राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड करने का निर्णय लिया है। अभी रिसेंटली बहुत सारे बोर्ड बनाए थे, उनमें एक ये भी था, ये आपको टेस्ट सीरीज में करवाया भी है क्वेश्चन, अमृता देवी राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जीव जंतु कल्याण बोर्ड का नया नाम क्या कर दिया है, तो वो अमृता देवी राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड अब कर दिया है। एक ऑपरेशन खेजड़ा शुरू किया था, ये सब इसी के लिए है, स्टेट ट्री खेजड़ी के लिए। ये 1991 में ऑपरेशन खेजड़ा की शुरुआत हुई थी। यहाँ से पूछा जाता है क्वेश्चन किसी भी तरीके से। राज्य पुष्प जो स्टेट फ्लावर है ये रोहिड़ा का फूल है। रोहिड़ा के फूल को 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को राज्य पुष्प घोषित किया गया था। रोहिड़ा का पुष्प है, इसको मरुशोभा या रेगिस्तान का सागवान कहते हैं और इसका जो साइंटिफिक नेम है टिकोमेला अंडुलेटा है। टिकोमेला अंडुलेटा ये इसका साइंटिफिक नेम है। आपको ये डेट ध्यान रखनी है। रोहिड़ा के फूल को राज्य पुष्प घोषित कब किया था? 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को। इस तरीके की डेट ईयर डायरेक्ट पूछी जाती है एग्जाम में। जोधपुर में रोहिड़ा के को है मारवाड़ के टीके के नाम से भी जानते हैं। राज्य पशु स्टेट एनिमल कौन सा है? चिंकारा और ऊंट, ये दो राज्य पशु हैं। एक तो जंगली पशु है चिंकारा और पालतू पशु जो वाइल्ड एनिमल हो गया, और एक पेट एनिमल ऊंट, तो ये दोनों राज्य पशु है। चिंकारा को 1981 में राज्य पशु घोषित किया गया था। यह एंटीलोप प्रजाति का है और इसका जो साइंटिफिक नेम है गैजेला बेनेटी है। चिंकारों के लिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है, नाहरगढ़ नाहरगढ़ अभ्यारण्य जो जयपुर में है, नाहरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, ये किसके लिए फेमस है? तो ये चिंकारों के लिए फेमस है। यहाँ चिंकारा काफी पाए जाते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो चिंकारा है ये डेजर्ट में, रेगिस्तान में ज्यादा पाए जाते हैं, जो मरु भाग है राजस्थान का उसमें। ऊंट को कब राज्य पशु घोषित किया है? 30 जून 2014 को राजस्थान में राज्य पशु का दर्जा दिया था ऊंट को, और इसकी घोषणा 19 सितंबर 2014 को बीकानेर में की गई थी। सबसे ज्यादा ऊंट कहाँ पाए जाते हैं? बाड़मेर में। और सबसे कम ऊंटों वाला जिला कौन सा है? प्रतापगढ़ है।
ऊँटों की जो नस्लें फेमस हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किसकी नस्लें हैं। गोमट, नाचना, जैसलमेरी, अलवरी, सिंधी, कच्छी और बीकानेरी, ये सभी ऊँट की नस्लें हैं, कैमल ब्रीड्स हैं ये। राजस्थान के जो लोक देवता हैं पाबूजी, ये ऊँटों का देवता भी कहा जाता है इनको। ऊँट पालने के लिए रेबारी जाति फेमस है। ऊँट की खाल पे जो कलाकारी की जाती है उस कलाकारी को उस्ता कला कहा जाता है, उस्ता आर्ट। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। इवन जो राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग एग्जाम होता है उसमें भी पूछा जाता है ये क्वेश्चन। ये असिस्टेंट प्रोफेसर में भी पूछा गया है, आप इसको ध्यान रखिएगा। एक और जो पूछा जाता है कापी, ये किसकी खाल से बनता है? तो ऊंट की खाल से। ठंडे पानी के डेजर्ट में पानी है जो जल्दी गर्म हो जाता है तो उसको ठंडा रखने के लिए ये ऊंट की खाल से एक बनाया जाता है जल पात्र, उसको काफी कहते हैं, काफी। एक क्वेश्चन जो पूछा जाता है, भारत की एकमात्र ऊंटनी के दूध की डेयरी कहाँ पे है? ये ऊरमूल डेयरी है और ये बीकानेर में है। ऊंटनी का जो दूध है उसमें विटामिन सी पाया जाता है। ये डेयरी जरूर ध्यान रखना, ऊरमूल डेयरी है, ये बीकानेर में है। पूरे देश की ये एकमात्र डेयरी है ऊंटनी के दूध की। देखिए अब ये बीएसएफ में भी ऊंट कब शामिल किए गए हैं? जो गंगा सिंह थे उन्होंने पहले विश्व युद्ध में, दूसरे विश्व युद्ध में एक गंगा रिसाला नाम से ऊंटों की एक सेना बनाई थी और उस सेना के पराक्रम को देखते हुए ही बीएसएफ में भी ऊंटों को बाद में शामिल किया गया है। आप अगर इसको सीरियसली जो भी करवाया गया है अभी तक या जो अभी करवाया जा रहा है आगे करवाया जाएगा उसको अच्छे से कर लेते हैं, REVISION कर लेते हैं, तो आप निश्चिंत रहिए आपका अच्छा स्कोर हो जाएगा एग्जाम में। जो स्टेट बर्ड है, स्टेट बर्ड ये गोडावण है और इसको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहा जाता है। तो कई जगह आपको गोडावण मिलेगा, कई जगह ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मिलेगा। ये राजस्थान का राज्य पक्षी है और इसको 1981 में राज्य पक्षी के तौर पे घोषित किया गया था। इसका जो साइंटिफिक नेम है ये है अर्डेओटिस नाइजरी सेम्स। गोडावण है, ये ज़्यादातर तीन जगह ही ज़्यादा पाया जाता है, मरुद्यान में, सोरसन जो बारा में है और सोकलिया अजमेर में। एक क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कई बार ये सोकलिया अजमेर का कि ये यहाँ ज़्यादा कौन सा पक्षी पाया जाता है, तो गोडावण, गोडावण यहाँ पाया जाता है। गोडावण के जो प्रजनन केंद्र है उसके लिए जोधपुर जंतुआलय ये प्रसिद्ध है।
राज्य गीत की बात करें तो ये राज्य गीत है केसरिया बालम आओनी पधारे मारो देश, ये राज्य गीत है। इसको सबसे पहले किसने गाया था? उदयपुर की मांगी बाई ने। ये क्वेश्चन अलग अलग तरीके से पूछा जाता है। कई बार पूछा जाता है कि जो राजस्थान का राज्य गीत है उसको सबसे पहले किसने गाया था, किसके द्वारा गाया गाया गया था? ये मांगी बाई। लेकिन इसको इंटरनेशनल पहचान किसने दिलाई? ये बीकानेर की है अल्लाह जिल्ला बाई। अल्लाह जिल्ला बाई, इन्होंने इंटरनेशनल पहचान दिलाई है इस राज्य गीत को और इनको राजस्थान की मरु कोकिला भी कहते हैं। ये मांड गायिका है। सबसे पहले इन्होंने ये बीकानेर के जो महाराजा थे गंगा सिंह, जिनकी अभी बात कर रहे थे, वो इस केमल ऊंट के टाइम पे, तो इन्हीं के दरबार में गाया था। राज्य नृत्य है ये घूमर है और ये केवल महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है घूमर, ज्यादातर आदिवासियों में और इस मेनली विमेन्स का, महिलाओं का। ये जो राजस्थान के डांस है ये पूरा टॉपिक अच्छे से कवर करवा दिया है, सारे नृत्य करवा दिए हैं, तो आप उस टॉपिक को जाके देख लीजिएगा। चैनल पे क्लिक करेंगे प्लेलिस्ट मिलेगा, आरपीएससी के अलग से प्लेलिस्ट है, उसमें जाके आप ढूंढ लीजिए, मिल जाएंगे आपको टेस्ट और Important Topics. राज्य शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? कथक नृत्य है। कथक के लिए देखिए भारत में लखनऊ और राजस्थान में जयपुर घराना फेमस है। ये कथक उत्तरी भारत का एक फेमस नृत्य है। राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? बास्केटबॉल राजस्थान का राज्य खेल है और बास्केटबॉल को राजस्थान के राज्य खेल का दर्जा कब मिला है? 1948 में। अब बात करते हैं जो ये एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, या तो डायरेक्ट पूछ लिया जाता है या फिर आपसे मैचिंग में पूछा जाता है। मैचिंग में पूछ लिया जाता है, यहाँ आपको डिस्ट्रिक्ट दे दिया जाएगा और यहाँ पे उसका जो भी शुभंकर है जिले का वो दे दिया जाता है। पूछा जाता है इनमें से कौन सा सही है, कौन सा इनकरेक्ट मैच हो रहा है। एक क्वेश्चन यहाँ से डेफिनेटली पूछा जाता है। हर जिले को क्या कर दिया, अब किसी ना किसी वन्य जीव पशु के नाम से जाना जाता है, तो वही उस जिले का शुभंकर हो गया। ये हर जिले की जिम्मेदारी है कि उसको बचाए, उसको संरक्षित करने की। यही वजह है कि हर जिले का भी एक अलग शुभंकर है। ये 2015 में राजस्थान सरकार ने प्रत्येक जिले का एक वन्य जीव घोषित किया था। राजस्थान ऐसा पहला राज्य है जिसने जिलों के मस्कट तय किए गए हैं वन्य जीवों के। अभी जो नए जिले बने हैं उनमें घोषणा नहीं हुई है, तो आप निश्चिंत रहिए, टाइम खराब मत कीजिए, वहां से कुछ नहीं आएगा। <clears throat> ये शुभंकर वगैरह से रिलेटेड जिलों का कौन सा है, एग्जाम्पल के तौर पे आप, मैं बता देता हूं, बाकी आप इनको पढ़ लीजिएगा और ये सभी आपको मिल जाएंगे नोट्स वगैरह है जो। जैसे अजमेर का है खडमोर है, अलवर का सांभर है, बारां का मगर है, भरतपुर का सारस है, बीकानेर का भट्टी तीतर है, चित्तौड़गढ़ का चौसिंगा है। ये वन्यजीव हैं जो जिलों के मास्कट या शुभंकर हैं। चूरू का है काला हिरण है, दौसा का खरगोश है। इस तरीके से आपको याद रखना है।
एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा और ये आपको टेस्ट सीरीज में लगातार करवाए जा रहे हैं और आगे भी करवाए जाएंगे। झुंझुनू का काला तीतर है, जालोर का भालू है, करौली का घड़ियाल है, कोटा का ऊद बिलाव है, उदयपुर का बिज्जू है। ये इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में और यहाँ से एक क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। प्रतापगढ़ का उड़न गिलहरी, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, लेकिन आप सभी याद कीजिएगा, ये ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। अगर आप 20 भी याद कर लेते हैं तो बाकी एलिमिनेशन से कर सकते हैं, अगर डायरेक्ट नहीं आता है तो मैं तो कहूँगा सभी याद कर लोगे तो अच्छा रहेगा। देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, जो फिजिकल डिवीजन है राजस्थान के, फिजिकल डिवीजन से क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे चार फिजिकल डिवीजन है मेनली राजस्थान के। पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, इसमें मैप में बत-, पढ़ते हैं हम इसको ताकि आपके अच्छे से समझ में आएगा। ये रेफरेंस के तौर पे नया सबसे छोटा जिला है, ये नए जिले बने जिनमें सबसे छोटा जिला है, ये तीन ही तहसीलें हैं, दूदू जिला। पहला जो है पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश। देखिए पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश कौन सा है, आप इसको देखते हैं मैप में। तो ये जो एरिया है, ये जो एरिया है चूरू का थोड़ा एरिया आता है, उसमें ज़्यादा नहीं आता, हल्का सा पार्ट आता है चूरू का, न के बराबर। इसको कहा जाता है पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश। ये डेजर्ट एरिया है, वेस्टर्न डेजर्ट। इसमें भी दो पार्ट है, एक है ये ड्राई है, ड्राई मरु, शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश, और ये इरिगेटेड कह सकते हैं, सिंचित, सिंचित जो मरुस्थलीय प्रदेश है वो ये है सिंचित मरुस्थलीय प्रदेश। जो ड्राई वाला मरुस्थलीय प्रदेश है इसमें ये एरिया आते हैं, जैसलमेर हो गया, बाड़मेर हो गया, ये एरिया ड्राई में आता है। जो सिंचित है उसमें गंगानगर, अनूपगढ़, हनुमानगढ़, ये एरिया जो नागौर हो गया, ये वाला एरिया जोधपुर है, ये सिंचित में आता है। जोधपुर का आधा एरिया है ड्राई में आता है, लेकिन आपको इतना डीप में नहीं पूछा जाएगा, आपको तो इतना ही ध्यान रखना है। ये जो इस लाइन के इधर का पोर्शन है ये पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, यहाँ पे है जो घग्गर के मैदान पूछा जाता है, घग्गर के मैदान वो कहाँ पे है, घग्गर प्लेन्स, ये गंगानगर जिले में है। यहाँ पे गंगानगर हनुमानगढ़ में है ये घग्गर प्लेन्स, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा जो दूसरा है फिजिकल डिवीजन, यह आ जाता है अरावली पर्वतीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश आ जाता है। और अरावली पर्वतीय प्रदेश में कौन सा एरिया आता है इसमें, देखिए इसमें अरावली वाले में आता है सिरोही, उदयपुर, राजसमंद, ब्यावर, अजमेर, जयपुर ग्रामीण, जयपुर, जयपुर ग्रामीण, या फिर ये कोटपुतली, अलवर, खैरथल, तिजारा, नीम का थाना, ये वाला जो पोर्शन है ये पोर्शन आ जाता है जो अरावली का है। अरावली पर्वतीय प्रदेश जो है उसमें आते हैं सिरोही, सिरोही है, उदयपुर है, राजसमंद है, ब्यावर, अजमेर, जयपुर, क्योंकि अरावली यहीं पे ज़्यादा एक्सपेंशन है अरावली का, तो ये अरावली प्रदेश में आता है। तीसरा पूर्वी मैदानी भाग आता है, जो पूर्वी मैदान है, ये वाला जो एरिया है ये पूर्वी मैदान में आता है, पूर्वी मैदानी भाग जो ईस्टर्न प्लेन एरिया कहा जाता है वो ये वाला पोर्शन है। इसके नीचे आप देखोगे थोड़ा कोटा बारा झालावाड़, ये वाला एरिया है, ये हाड़ौती का एरिया है, हाड़ौती का पठार ये वाला एरिया है। छप्पन का मैदान जो है, छप्पन का मैदान ये वाला जो डूंगरपुर बांसवाड़ा का एरिया है, ये Mahi river, Mahi plain, Mahi basin या छप्पन प्लेन, छप्पन का मैदान, वो ये, ये वाला एरिया है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे यहां से उदयपुर वाला जो भोराट का प्लेट्यू है, भोराट का पठार, वो ये रीजन है। माउंट आबू यहाँ पे है। जो बांगड़ शेखावटी की बात होती है, बांगड़ शेखावटी वाला ये रीजन रह गया, ये वाला है। लूणी बेसिन जो एरिया है ये जो बाकी रह गया सांचौर, जालोर, ये वाला जो एरिया है डिडा, डिडवाना, कुचामन, ये, ये एरिया लूणी बेसिन एरिया कहलाता है, लूनी रिवर इसका बेसिन एरिया कहलाता है। तो इस मैप को जरूर पढ़िएगा, ये फिजिकल डिवीजन से कुछ जो मोटा-मोटा आपको मैंने फास्ट फॉरवर्ड में बताया है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में।
और मैप की हेल्प से पढ़ोगे तो आपको जल्दी याद होगा और वो यूजफुल भी रहेगा। अब देखते हैं राजस्थान की सीमाएं। राजस्थान की जो सीमा है, <coughs> यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कुल जो स्थलीय सीमा है 5920 किलोमीटर है। अब जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान की इंटरनेशनल बाउंड्री कितनी है, 1070 किलोमीटर अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जो सिर्फ पाकिस्तान के साथ लगती है वो राजस्थान की। तो राजस्थान की इंटरनेशनल बाउंड्री 1070 किलोमीटर है, पाकिस्तान के साथ लगती है। इंटर स्टेट बाउंड्री 4850 किलोमीटर है, ये चार, चार हजार आठ सौ पचास किलोमीटर है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात, इन पांच राज्यों के साथ लगती है। तो एक कंट्री और पांच राज्यों के साथ राजस्थान का बॉर्डर लगता है। इंटर स्टेट की बात करें तो जो पांच राज्य हैं उनसे अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है इंटर स्टेट बॉर्डर। इसके नॉर्थ में पंजाब है, नॉर्थ ईस्ट में हरियाणा है, ईस्ट में उत्तर प्रदेश है, साउथ, साउथ ईस्ट में मध्य प्रदेश है और साउथ में गुजरात है। पंजाब से सबसे कम सीमा लगती है 89 किलोमीटर। राजस्थान के दो जिले गंगानगर और हनुमानगढ़, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ की सीमा पंजाब से लगती है और पंजाब के भी दो जिले हैं फाजिलका और मुक्तसर, इनकी सीमा इन दो जिलों से लगती है। सबसे ज्यादा बात करें तो श्री गंगानगर की लगती है और सबसे कम हनुमानगढ़ की लगती है। इन दोनों में भी हनुमानगढ़ की कम लगती है, श्री गंगानगर की ज्यादा लगती है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है पंजाब सीमा के नजदीक जिला मुख्यालय कौन सा है, तो श्री गंगानगर है और हनुमानगढ़ दूर है वहां से। हरियाणा की कितनी लगती है, बारह सौ बासठ किलोमीटर। राजस्थान के आठ जिले हरियाणा के सात जिलों के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। और ये मैप में देखिएगा और इन जिलों के नाम आप जरूर याद कीजिएगा। राजस्थान के आठ जिले हैं जो हरियाणा से बॉर्डर शेयर करते हैं। हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, नीम का थाना ये नया जिला बना है, कोटपुतली ये नया बना है, बहरोड नया बना है, खैरथल तिजारा नया बना है और अलवर और ये डीग नया बना है। इन आठ जिलों की सीमा है जो हरियाणा के साथ लगती है। उत्तर प्रदेश के साथ राजस्थान के पहले दो जिलों की सीमा लगती थी, भरतपुर, धौलपुर। अब डीग नया जिला बन गया तो ये तीन जिलों की सीमा लगती है उत्तर प्रदेश के मथुरा और आगरा से। मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान के दस जिलों की सीमा लगती है। मध्य प्रदेश के दस, पहले भी राजस्थान के दस जिलों की मध्य प्रदेश के दस जिलों के साथ ही लगती थी, अभी भी दस से लगती है, क्योंकि जो ये साउथ ईस्ट वाला एरिया है इसमें कोई नया जिला नहीं बनाया है, ना किसी जिले का पुनर्गठन किया गया है। ज्यादातर वोट बैंक के चक्कर में किए गए हैं। और अभी कंडीशन ये है कि जैसा अभी हम पढ़ रहे थे ऊपर शुभांकर, तो वो भी तय नहीं है, कई जिलों के तो मैप भी नहीं मिलेंगे आपको। अभी ऑफिशियली साइट पे जाके देखोगे तो उनकी डिटेल भी ज़्यादा नहीं है अवेलेबल, बस वो बना दिए हैं। अब आगे खैर धीरे धीरे टाइम लगेगा। अच्छा है, न्यूनतम सीमा भीलवाड़ा से लगती है।
जो मध्य प्रदेश की बात कर रहे थे हम, गुजरात है, राजस्थान के छह जिलों से गुजरात के छह जिलों की सीमा लगती है। पहले पांच की लगती थी, अब सांचौर और जुड़ गया है इसमें, सांचौर और जुड़ गया है। जालोर था पहले, अब सांचौर जुड़ गया है। पहले जालोर की लगती थी तो छह ही हो जाते थे। राजस्थान की सबसे लंबी जो अंतर्राज्यीय सीमा है मध्य प्रदेश के साथ लगती है और सबसे छोटी पंजाब के साथ लगती है। तो राजस्थान की सबसे ज्यादा सीमा मध्य प्रदेश के साथ है, सबसे कम पंजाब के साथ है। अगर इंटर स्टेट की बात करें तो किस जिले की सीमा अंतर्राज्यीय सीमा में सबसे लंबी है, तो मध्य प्रदेश के साथ ही झालावाड़ जिले की लगती है, वो सबसे ज्यादा है। कितने जिले हैं राजस्थान के जो किसी भी राज्य या किसी देश के साथ कोई बाउंड्री नहीं बनाते, वो अंतर्वर्ती जिले कहलाते हैं, वो 22 जिले ऐसे हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पे 5 जिले हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, अनूपगढ़ और श्रीगंगानगर, ये 5 जिले हैं। फलोदी का अभी अपडेट नहीं किया गया है, इसलिए फलोदी को नहीं लिया जा रहा है। 5 जिले हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, अनूपगढ़ और श्रीगंगानगर। राजस्थान के दो ऐसे जिले हैं जिनकी अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। एक तो गंगानगर है जिसकी पाकिस्तान और पंजाब से लगती है, और एक बाड़मेर है जिसकी पाकिस्तान और गुजरात से लगती है। यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, दो ही जिले हैं जिनकी अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है। चार ऐसे जिले हैं जिनकी सीमा दो या दो से ज्यादा स्टेट के साथ लगती है, और वो चार कौन से हैं? हनुमानगढ़ है, इसकी पंजाब और हरियाणा से लगती है। डीग है, ये नया जिला बना है, इसकी हरियाणा और उत्तर प्रदेश से लगती है। धौलपुर की उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश से लगती है। बांसवाड़ा की मध्य प्रदेश और गुजरात से लगती है। सबसे ज्यादा जिलों की सीमा किसकी लगती है? जयपुर ग्रामीण जिले की लगती है। जयपुर था, इसके जयपुर रूरल और जयपुर ग्रामीण कर दिया, या फिर जयपुर और जयपुर रूरल, जयपुर और जयपुर रूरल, ये दो कर दिए गए हैं। तो जयपुर रूरल जो है उसकी सीमा सबसे ज्यादा 11 जिलों से लगती है, और सबसे कम कि, किन जिलों से लगती है? तो जयपुर ग्रामीण, जयपुर जो है उसकी एक से लगती है जयपुर ग्रामीण से, और जोधपुर है उसकी जोधपुर ग्रामीण से सीमा लगती है। क्योंकि जैसे पहले ये जयपुर जिला था, अब इसमें क्या कर दिया, ये बना दिया जयपुर, और ये जो बाहर का ये इसके रह गया ये जयपुर रूरल कर दिया। तो वैसे जोधपुर में किया है, ये जोधपुर अर्बन कहें या जोधपुर कहें, और इसके बाहर का जोधपुर ग्रामीण। फलोदी का जैसे मैं बता रहा था अभी ऑफिशियल साइट पे पाकिस्तान के साथ नहीं दिखाया गया, इसलिए इसको अभी 22 जिलों में लिया है जिनकी सीमा ना किसी राज्य से लगती ना किसी देश से। कुछ अपडेट होगा तो जरूर आपको बता देंगे। अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, ये रेड क्लिफ है जो भारत और पाकिस्तान के मध्य है, और इसको सिरिल एम रेड क्लिफ मान ने तैयार किया था, इसीलिए ही इसको कहा जाता है। ये 14-15 अगस्त को जब देश आज़ाद हुआ था उस टाइम ही बनाई थी। 3310 किलोमीटर इसकी लंबाई है रेड क्लिफ रेखा की।
ये आपको ध्यान रखना है, ये रेड क्लिफ रेखा की कितनी लेंथ लंबाई है। रेड क्लिफ, रेड क्लिफ जो बाउंड्री है ये चार राज्यों के साथ है, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। इनमें सबसे ज्यादा है जो जम्मू कश्मीर के साथ लगती है और फिर राजस्थान के साथ लगती है। अब राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के ये पांच जिले हैं जो रेड क्लिफ के साथ सीमा लगती है, श्री गंगानगर, अनूपगढ़, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। और आप इसको, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मैप में जरूर देखें। रेड क्लिफ रेखा है ये राजस्थान की बात करें तो कहां से कहां तक है, गंगानगर में हिंदूमल कोट से और बाड़मेर का ये बाखासर गांव है वहां तक रेड क्लिफ रेखा राजस्थान से लगती है। बाकी टेस्ट सीरीज में सारे क्वेश्चन आपको जो जो बेस्ट बनते हैं वो करवाए जा रहे हैं, काफ़ी टेस्ट हो चुके हैं और एग्जाम तक करवाए जाएंगे। अब बात करते हैं राजस्थान के जिलों की। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सा जिला कब बना है, किससे अलग होके बना है, और हो सकता है एक आध क्वेश्चन ये नए जो पुनर्गठन हुआ है उसका पूछ लिया जाए, आप ये जरूर पढ़िएगा। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब राजस्थान का एकीकरण हुआ था उस टाइम पे तो छब्बीस जिले थे और छब्बीसवां जिला बनाया था अजमेर। उसके बाद ये करवाया जा चुका है आपको सारे तैंतीसवें जिले तक। जो लास्ट था वो दो हज़ार आठ में बना था और उसके बाद अभी दो हज़ार तेईस में नए जिले बनाए। अट्ठारह जिलों का पुनर्गठन करके और उन्नीस नए जिले बनाए हैं। सात अगस्त दो हज़ार तेईस राम लुभाया कमेटी, ये इक्कीस मार्च को इनकी समिति का गठन हुआ था। ये हम पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। और जो उन्नीस नए जिले बने हैं उनके नाम जरूर ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ पहले सात संभाग थे, अब तीन और नए संभाग कर दिए तो टोटल दस डिवीजन संभाग हो गए हैं। सीकर, पाली और बांसवाड़ा, ये तीन नए संभाग और बना दिए गए हैं और ये उन्नीस नए जिले हैं जो आपको ध्यान में होंगे, आप तैयारी कर रहे हैं रेगुलर तो। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, क्या शेप है, किस जिले की कौन सी शेप है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जिला उसकी आकृति कैसी है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जैसलमेर का है तो बहुभुज अनियमित, दौसा धनुषाकार, चित्तौड़गढ़ है तो घोड़े की नाल के जैसा है। इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, आप इसका टेबल बना के जरूर याद कीजिएगा।
मेरा रिक्वेस्ट रहेगा आप इसको चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि सपोर्ट मिलता रहेगा आपका। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है आपके, जो प्राचीन नाम या उपनाम या जो डिफरेंट डिफरेंट भौगोलिक नाम है, प्रचलित नाम है, किस क्षेत्र का क्या प्रचलित नाम रहा है, इस तरीके का एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको यहाँ से पूछा जाता है। ये आपको याद रखने हैं, ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। बोराट का पठार, ये डायरेक्ट पूछा जाता है, बोराट का पठार कहाँ अवस्थित है, कहाँ स्थित है, तो ये कुंभलगढ़ जो राजसमंद में है और गोगुंदा ये उदयपुर के मध्य का पठारी भाग है जिसको बोराट का पठार कहा जाता है, बोराट प्लेट्यू, ये कुंभलगढ़ और गोगुंदा या राजसमंद और उदयपुर। लसाड़िया का प्लेट्यू सलुम्बर में है, सलुम्बर नया जिला बनाया है। सलुम्बर में ये जयसमंद से आगे जो कटा पठा कटा हुआ पठारी भाग है उसको लसाड़िया का पठार कहा जाता है, सलुम्बर में है। पहले ये उदयपुर आता था, अब सलुम्बर। गिरवा है, उदयपुर की जो चारों ओर की पहाड़ियां हैं उनकी जो आकृति एक तस्त्री नुमा आकृति है और इस, इसी को गिरवा कहा जाता है। तो गिरवा क्या है, उदयपुर के चारों ओर जो पहाड़ियां हैं उनको गिरवा कहा जाता है। एक देश हरो का क्वेश्चन पूछा जाता है। देश हरो क्या है कि ये एरिया हमेशा हरा भरा रहता है, इसलिए इसको देश हरो कहा जाता है। ये एरिया है उदयपुर और सिरोही के बीच का एरिया है। जो जरगा है, जरगा माउंटेन प्लेट्यू है, रागा है सिरोही में, ये पहाड़ियां हैं जरगा और रागा, इनके जो बीच का एरिया है ये हमेशा हरा भरा रहता है, यहाँ बारिश बहुत होती है, इसलिए इसको देश हरो कहा जाता है। मगरा है उदयपुर में, जो उत्तर पश्चिमी पर्वतीय भाग है इसको मगरा कहा जाता है। यहाँ पे एक तहसील भी है, रेल मगरा, रेल मगरा तहसील भी है और ये वही एरिया है। ऊपरमाल चित्तौड़गढ़ के भैंसरोडगढ़ से लेकर भीलवाड़ा के जो बिजोलिया है वहां उस, उस तक का एरिया ऊपरमाल कहलाता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है ऊपरमाल क्या है, तो ऊपरमाल ये पठारी भाग है, कौन सा है, चित्तौड़गढ़ से और भीलवाड़ा के बीच का, या फिर चित्तौड़गढ़ में जो भैंसरोडगढ़ है वहां से और बिजोलिया जो भीलवाड़ा में है बिजोलिया, वहां तक का जो पठारी भाग है उसको ऊपरमाल कहते हैं। खैराड़ क्या है, भीलवाड़ा, शाहपुरा नया जिला बनाया है और टोंक, इनका जो बनास बेसिन एरिया है उसको खैराड़ कहा जाता है। तो डायरेक्ट दो चीज दी जा सकती है आपको, खैराड़ पूछा जाए तो ये जिले दिए जाएंगे तो भीलवाड़ा, शाहपुरा और टोंक, या फिर बनास बेसिन। माल खैराड़ क्या है, माल खैराड़ जो अभी हमने दो पढ़े हैं, एक ये ऊपर माल और खैराड़, ऊपर माल और खैराड़ दोनों का ज्वाइंट जो एरिया है उसको माल खैराड़ कहते हैं। आप समझिए जो भीलवाड़ा, शाहपुरा, टोंक और चित्तौड़गढ़ से भीलवाड़ा तक, तो चित्तौड़गढ़ से और टोंक के बीच का जो एरिया है, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, शाहपुरा, टोंक, ये जो एरिया है पूरा बनास बेसिन एरिया है, इसी को माल खैराड़ भी कहते हैं ज्वाइंटली।
छप्पन का जो मैदान है, छप्पन का, छप्पन प्लेन्स, ये बहुत एग्जाम्स में पूछा जाता है, असिस्टेंट प्रोफेसर में भी लगातार पूछा गया है इससे क्वेश्चन। बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच का जो भूभाग है उसको छप्पन का मैदान कहते हैं और ये माही नदी बनाती है। ये प्लेन्स एरिया छप्पन गांव या छप्पन नालों का समूह है ये, और ये छप्पन का मैदान है। यहाँ दो तीन चीजें ध्यान रखनी है, बांसवाड़ा प्रतापगढ़ के बीच का और माही नदी। दक्षिणी राजस्थान राठ क्या है? कोटपुतली, खैरथल, तिजारा, डीग, अलवर, भरतपुर का वो एरिया है जो हरियाणा से सीमा लगाता है, उसको राठ कहते हैं। तो राठ क्या है? राजस्थान के वो जिले जिनकी हरियाणा के साथ सीमा लगती है उस क्षेत्र को राठ कहते हैं। और उसमें कौन से जिले हैं? कोटपुतली नया बनाया है, खैरथल तिजारा ये नए जिले हैं, डीग नया जिला है, अलवर भरतपुर पहले से थे। तो राठ हरियाणा से जो जिलों की सीमा लगती है उसको कहते हैं। कांठल क्या है? कांठल है माही नदी के किनारे का जो भूभाग है उसको कांठल कहते हैं। स्पेशली प्रतापगढ़ का जो भूभाग है उसको कांठल कहते हैं और माही नदी को कांठल की ये गंगा भी कहा जाता है। भाखर का ये क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली एग्जाम में पूछा जाता है। भाखर क्या है? तो पूर्वी सिरोही क्षेत्र में जो अरावली की तेजी से जो ढलान वाली उबड़ खाबड़ वाली पहाड़ियां हैं उनको बाखर कहा जाता है। ये बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, बाखर क्या है? ये अरावली की उबड़ खाबड़ वाली तेज ढलान वाली पहाड़ियां हैं और ये कहाँ पे हैं? ईस्टर्न सिरोही में। मालानी क्या है? जालोर और बालोतरा के बीच का जो भाग है उसको मालानी कहा जाता है। इसको मैप में देखिएगा, जालोर कहाँ है और बालोतरा बाड़मेर में है, इसके बीच का जो एरिया है उसको मालानी कहा जाता है। थली, लूनी का जो नदन एरिया है उसको थली कहते हैं। लूनी रिवर है उसका जो उत्तरी क्षेत्र है, लूनी का उत्तरी क्षेत्र, उसको थली कहते हैं। इसमें बीकानेर, पश्चिमी चूरू और अनूपगढ़ ये तीन जिले आते हैं, इनसे मिलके ये थली क्षेत्र बनता है। देवलिया मेवलिया, डूंगरगढ़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच का जो भाग है उसको देवलिया मेवलिया कहते हैं। लिटिल रण क्या है? जो कच्छ, रण ऑफ कच्छ है, जो राजस्थान में कच्छ की खाड़ी का क्षेत्र है उसको लिटिल रण कहते हैं। पुष्प क्षेत्र किसको कहते हैं? पुष्प क्षेत्र है डूंगरपुर बांसवाड़ा का जो जॉइंट एरिया है, मतलब डूंगरपुर और बांसवाड़ा का जो एरिया है उसको पुष्प क्षेत्र भी कहते हैं। सुजला क्षेत्र सीकर, चूरू, डिडवाना, कुचामन और नागौर, इस एरिया को सुजला क्षेत्र कहते हैं। ये सब आप याद कीजिएगा, मैप में लिख लीजिए, या तो आप अपने नोट्स बनाते हैं तो मैप में अगर लिख लेते हैं तो REVISION में आसानी होगी। मालवा का क्षेत्र झालावाड़ और प्रतापगढ़ का जो संयुक्त रूप से क्षेत्र है उसको मालवा का क्षेत्र कहते हैं। दरियन गतिशील किसको कहते हैं?
रेत के जो टीले हैं उनको राजस्थान में लोकल भाषा में दरियन कहा जाता है, इसलिए दरियन गतिशील ये रेत के टीले हैं। नेहरावाटी क्या है? नेहरा ये जाट होते हैं। नेहरा सरदार जुझार या जुझार सिंह जिनके नाम पे झुंझुनू शहर बसाया गया। नेहरा जाटों का राज था यहाँ पे। राजस्थान में नरहड़ और नाहरपुर में था। ये जो झुंझुनू है ये पहले नरहड़, नाहरपुर और या नेहरा जाट हुआ करते थे। नेहरा सरदार जुझार सिंह या जुझार सिंह ने के नाम पे ये झुंझुनू का नाम पड़ा है, इसीलिए इस क्षेत्र को पहले नेहरावाटी कहते थे, बाद में शेखावाटी कहने लग गए। भोमट क्या है? डूंगरपुर, सिरोही और उदयपुर जिले का जो ट्राइबल बाग है, ये स्पेशली ध्यान रखिएगा। भोमट क्या है? डूंगरपुर, पूर्वी सिरोही और उदयपुर जिले का जो आदिवासी भाग है, आदिवासी प्रदेश, इसको भोमट कहते हैं। कुबड़पट्टी, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। नागौर जिलों जिले में जो नागौर के जल में फ्लोराइड की मात्रा ज्यादा होती है और उससे क्या है, फिजिकली विकृति होने की संभावना हो जाती है और इधर जो कूब कहा जाता है वो काफी पाई जाती है और उसकी वजह नागौर में जो फ्लोराइड ज्यादा होता है इसीलिए उसको कुबड़ पट्टी कहा जाता है। एक लाठी सीरीज का क्वेश्चन पूछा जाता है। लाठी सीरीज ये जैसलमेर का है, पोखरण से मोहनगढ़ तक जो पाकिस्तानी सीमा है उसके सहारे एक मीठे पानी की एक सीरीज है, उसको ही लाठी सीरीज कहते हैं। ये मीठे पानी की पेटी है और पोखरण जैसलमेर से मेहरान मोहनगढ़ तक है, पाकिस्तान की सीमा तक। एक क्वेश्चन पूछा जाता है सेवण घास का, ये लाठी सीरीज पे ही उगती है ये सेवण घास जैसलमेर में। बांगड़ और बांगर क्या है? शेखावटी और मरु प्रदेश के बीच की जो सकरी पेटी है उसको बांगड़ या बांगर कहा जाता है। वागड़, वागड़ और बांगड़ अलग अलग है। और बांगड़ है ये शेखावटी वाला एरिया है, वागड़ है ये डूंगरपुर और बांसवाड़ा वाला एरिया है। शेखावटी में चूरू, सीकर और झुंझुनू प्लस ये जो नीम का थाना, ये एरिया शेखावटी है। बीहड़, डांग, खादर, बीहड़, डांग या खादर ये कौन सा एरिया है? तो जो चंबल रिवर है, ये चंबल नदी सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर में जो बड़े बड़े गड्ढों का निर्माण करती है और इन गड्ढों को ही बीहड़, डांग या खादर कहा जाता है। आपने सुना होगा डांग ये डाकुओं की शरण स्थली के नाम से भी जानते हैं। सबसे ज्यादा बीहड़ धौलपुर में है, या ये चंबल का एरिया है। अब तो खैर काफी शांति हो गई, पहले यहाँ कोई जाता नहीं था। मेवात है, ये अलवर का जो एरिया है वो है, लेकिन अब खैरथल तिजारा और उत्तरी अलवर का एरिया मेवात है। ये यहाँ क्राइम काफी रहता है, सेंसिटिव एरिया है एक तरीके से ये।
राजस्थान की झीलें, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है आपसे, और कई बार तो कि कौन से जिले में है ये झील, या फिर इनमें से खारे पानी की झील कौन सी है या मीठे पानी की झील कौन सी है, इस तरीके से पूछा जाता है क्वेश्चन। देखते हैं, देखिए ऊपर से देखें तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है बूढ़ा जोहड़ का। बूढ़ा जोहड़ का क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो अनूपगढ़ जिले में है। पहले से गंगानगर करते थे, बूढ़ा जोहड़ ये मीठे पानी की झील है बूढ़ा जोहड़, और ये अनूपगढ़ जिले में है। एक बीकानेर का पूछा जाता है, या तो गजनेर का या फिर कोलायत लेक का। गजनेर और कोलायत लेक ये दोनों ही हैं मीठे पानी की झीलें हैं, ये बीकानेर में है, गजनेर और कोलायत, ये ध्यान रखना आपको। एक और पूछा जाता है लूणकरणसर का। लूणकरणसर यहाँ पे है बीकानेर में, और ये खारे पानी की झील है, इस एरिया में है, इस एरिया में जो एरिया अनूपगढ़ से टच कर रहा है इसमें है ये लूणकरणसर, खारे पानी की झील है। बाकी जो गजनेर है वो यहाँ पे है, कोलायत यहाँ पे है, ये दोनों मीठे पानी की झील है। इसके अलावा आप देखोगे तो एक बाप है, बाप यहाँ पे, और एक फलोदी झील, ये दोनों ही खारे पानी की झील हैं। जैसलमेर में है कावोद, कावोद जैसलमेर में, और एक पोखरण, कावोद और पोखरण ये दोनों है जो खारे पानी की झीलें हैं। यहाँ पे बूझ है, यहाँ अमर सागर है, और यहाँ मूल सागर है, और यहाँ गढ़सीसर है। ये जो चारों हैं, बूझ, अमर सागर, मूल सागर और गढ़सीसर, ये चारों मीठे पानी की झील है, मीठे पानी की है, और ये खारे पानी की झील है। इसके अलावा जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है बालोतरा का, ये पचपदरा लेक का क्वेश्चन पूछा जाता है। पचपदरा लेक कहाँ पे है? तो ये बालोतरा जिले में है। पहले बाड़मेर में आता था, बालोतरा अलग जिला बन गया है, तो ये बालोतरा में आ गई है पचपदरा लेक, ये खारे पानी की झील है। इसके अलावा जो क्वेश्चन पूछा जाता है चूरू का पूछा जाता है, एक ताल छापर लेक, ताल छापर लेक जो काले हिरणों के लिए फेमस है, ये खारे पानी की झील है, ये ताल छापर चूरू में है। इसके अलावा रेवासा का क्वेश्चन पूछा जाता है, सीकर में रेवासा है, ये खारे पानी की झील है। डिडवाना कुचामन का पूछा जाता है, डिडवाना कुचामन में एक तो नावा है, नावा ये खारे पानी की है, और एक डिडवाना लेक है, ये दोनों ही खारे पानी की लेक है। सीकर में रेवासा भी खारे पानी की लेक है। इसके अलावा एक और है कोछार, ये भी खारे पानी की लेक है।
कोलायत लेक का पूछा जाता है, कोलायत लेक वो यहाँ पे है, यहाँ पे, और कोलायत लेक मीठे पानी की लेक है, जोधपुर जिले में है। और इसके अलावा एक बालसमंद लेक और है, वो भी यहाँ पे है, बालसमंद लेक, ये भी मीठे पानी की लेक है। तो ये दो लेक है जो जोधपुर में है मीठे पानी की। पुष्कर में है अजमेर, पुष्कर अजमेर में आता है, और इसमें जो पुष्कर लेक है ये मीठे पानी की लेक है। इसके अलावा एक फॉय सागर लेक और अजमेर में, फॉय सागर लेक, ये भी मीठे पानी की लेक है। एक आना सागर लेक है, ये भी मीठे पानी की लेक है। तो अजमेर में तीन लेक हैं, पुष्कर, फॉय सागर और आना सागर, ये तीनों ही मीठे पानी की लेक है। सिरोही में है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है नक्की झील का, नक्की झील सिरोही में है, मीठे पानी की झील है। इसके अलावा उदयपुर का पूछा जाता है पिछोला झील का, मीठे पानी की झील है। पहले एक क्वेश्चन पूछा जाता था यहाँ से जयसमंद झील का, जो उदयपुर करते थे उसका आंसर अब सलूम्बर में आ गई है जयसमंद झील, और ये मीठे पानी की झील है। एक गेब सागर है, गेब सागर जो है वो डूंगरपुर में आती है, और ये गेब सागर डूंगरपुर में मीठे पानी की झील है। और जो सलूम्बर में है ये जयसमंद लेक है, ये भी मीठे पानी की झील है। पिछोला लेक उदयपुर में है, ये भी मीठे पानी की झील है। राजसमंद लेक है, राजसमंद में है, ये भी मीठे पानी की है। बूंदी का क्वेश्चन पूछा जाता है एक जैत सागर लेक का, वो भी मीठे पानी की झील है। धौलपुर का पूछा जाता है एक राम सागर लेक का, राम सागर भी मीठे पानी की झील है। एक तालाब शाही पूछा जाता है, तालाब शाही ये भी धौलपुर में ही है, और ये दोनों मीठे पानी की झीलें हैं। इसके अलावा एक भरतपुर का क्वेश्चन पूछा, पूछा जाता है मोती झील का, मोती झील भी मीठे पानी की झील है। एक अलवर का पूछा जाता है जो सिलीसेढ़, सिलीसेढ़ का पूछा जाता है, ये अलवर में है, ये भी मीठे पानी की झील है। एक नीम का थाना अभी जो नया जिला बना है इसमें एक झील है, ये पीथमपुरी है। पीथमपुरी ये नीम के थाना में है, नया जिला बना है इसमें, और ये खारे पानी की झील है। तो ये राजस्थान की जितने भी खारे और मीठे पानी की झीलें हैं, आप इसको ये सारे करवा दिए हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपको ये याद है तो बाकी कोई पूछा जाएगा तो आप कर देंगे उसको इजीली। इसको आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, और यहाँ से जैसा मैंने शुरू में कहा आपको 8 से 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। <clears throat> अब हम देखते हैं राजस्थान की क्लाइमेट क्या है, जलवायु, जिससे एक और कभी दो क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मिनिमम एक नहीं तो दो क्वेश्चन क्लाइमेट पे पूछे जाते हैं। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वेबसाइट पे जाके या वीडियो के नीचे या कमेंट सेक्शन में टेस्ट सीरीज मिल जाएगी।
अगर प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस टेस्ट के लिंक मिल जाते हैं, और अगर आपको फास्ट फॉरवर्ड में पढ़ना है तो ये वीडियोज़ की हेल्प लीजिए, और पीडीएफ का कंपाइलेशन अवेलेबल है, अभी जितने टेस्ट हुए उनका पीडीएफ अवेलेबल है, वो भी आप ले सकते हैं। थोड़ा सा अब टाइम एग्जाम को ज़्यादा दीजिए और REVISION पे फोकस कीजिए। और अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो यहाँ जितने वीडियो अवेलेबल है वो पढ़ लीजिए, जीएस के पेपर में फेल नहीं होंगे आप, अच्छा स्कोर हो जाएगा। लेकिन टाइम आपको देना पड़ेगा, REVISION भी करना पड़ेगा। और जो डिफरेंस क्रिएट करता है वो जनरल स्टडीज़ का जो पेपर थर्ड है वो ही क्रिएट करता है। अपने जो सब्जेक्ट का पेपर है उसमें लगभग लगभग सभी की एक जैसी मास्टरी होती है अगर सीरियसली तैयारी कर रहे हैं तो। राजस्थान का जो जलवायु है उसके हिसाब से इसको पांच तरीके से डिवीजन किया गया है। जलवायु को पांच भागों में बांटा गया है, एक शुष्क, अर्ध शुष्क, उपार्द्र, आर्द्र और अति आर्द्र। ये पांच भागों में राजस्थान की जलवायु को बांटा है। एक एक करके देख लेते हैं। देखिए ये जो एरिया है, ये एरिया ये है शुष्क, शुष्क एरिया है ये, और इसको कहा जाता है शुष्क जलवायु प्रदेश। शुष्क जलवायु प्रदेश जहां जीरो से और ट्वेंटी सेंटीमीटर बारिश होती है। जैसलमेर, बाड़मेर का थोड़ा एरिया, फलौदी, बीकानेर, अनूपगढ़, ये चार जिले आते हैं और बाड़मेर का थोड़ा, तो आप इनको देखिएगा। ये मैंने बताया आपको जैसलमेर, बाड़मेर, फलौदी, बीकानेर, अनूपगढ़, ये मेनली ये जिले हैं जहां पे शुष्क जलवायु पाई जाती है। दूसरा जो है अर्ध शुष्क जलवायु। अर्ध शुष्क जलवायु कहाँ पे पाई जाती है? बाड़मेर, बालोतरा, जोधपुर और जोधपुर ग्रामीण, नागौर, चूरू, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर। ये जो एरिया है इसमें अर्ध शुष्क सेमी ड्राई क्लाइमेट पाया जाता है, अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है। और यहाँ पे जो होता है 20 से और 40 सेंटीमीटर बारिश होती है। तो ये हो गया पहला शुष्क, दूसरा अर्ध शुष्क, जिसमें ये जिले हैं बाड़मेर, बालोतरा, जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण, नागौर, चूरू, हनुमानगढ़ और गंगानगर। मैप की हेल्प से पढ़ेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा समझना। तीसरा है उप आर्द्र जलवायु प्रदेश। उप आर्द्र जलवायु प्रदेश है, इसमें जो जिले आते हैं राजस्थान के उप आर्द्र, तीसरा देख रहे हैं हम उप आर्द्र, इसमें सिरोही, इसके अलावा जो ये पाली और जालोर का थोड़ा एरिया, then Beawar, ये वाला एरिया, ये जो एरिया है, नहीं यहां से ये इतना ही है, ये वाला एरिया, ये अति आर्द्र है, उपार्द्र, उपार्द्र जलवायु पाई जाती है यहाँ पे। उपार्द्र जलवायु होती है जहां पे 40 से और 60 सेंटीमीटर बारिश। इसके बाद जो चौथा है आर्द्र जलवायु। आर्द्र जलवायु है, इसमें ज्यादा जिले हैं, तो सबसे ज्यादा जिलों में कौन सी जलवायु पाई जाती है? ज्यादातर आर्द्र जलवायु पाई जाती है। ये कौन से जिले हैं? देखिए ये सिरोही का, यहां से दूसरा कलर ले लेते हैं, यहां से हम पढ़ रहे हैं अभी आर्द्र जलवायु। ये वाला जो एरिया है ये होता है, ये है उदयपुर, सलूम्बर और डूंगरपुर, ये आर्द्र में नहीं आते हैं। झालावाड़ और बारां ये भी आर्द्र में नहीं आते हैं, ये आते हैं अति आर्द्र में, जो बहुत ज्यादा अति आर्द्र है उसमें। यहाँ पे जो आर्द्र की बात कर रहे हैं हम, आर्द्र जलवायु 60 से और 80 सेंटीमीटर तक यहाँ बारिश होती है। इसके बाद जो बच गए बारह झालावाड़, बारह झालावाड़ और दूसरा डूंगरपुर का एरिया, डूंगरपुर, उदयपुर, सलूम्बर और थोड़ा ये बांसवाड़ा का, ये अति आर्द्र में आता है ये पोर्शन। तो ये थे शुष्क, अर्ध शुष्क, उपार्द्र, आर्द्र और अति आर्द्र। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा।
ये है राजस्थान के जलवायु को पांच भागों में बांट रखा है। थोड़ा सा इसको और समझ लेते हैं। जो क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, या तो क्वेश्चन जो अभी आपको बताए हैं यहाँ से पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा जिला है जो आर्द्र जलवायु पाई जाती है, कौन सा जिला है जहाँ पे शुष्क जलवायु पाई जाती है, या फिर इन जिलों में कौन सी जलवायु पाई जाती है। एक तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरा एक कोपेन का पूछ लिया जाता है। कोपेन क्लासिफिकेशन आपने सुना होगा, वो वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, आप जाके पढ़ेंगे तो आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कोपेन क्लासिफिकेशन क्या है। ये एक जर्मन साइंटिस्ट था Koppen, Vladimir Koppen, doctor Vladimir Koppen, इन्होंने ये कंसेप्ट दिया था क्लाइमेट का, और इन्होंने 1918 में दिया था सबसे पहले ये क्लाइमेट। ये काफ़ी चर्चा में है इनका सब जगह पूरे वर्ल्ड में कोपेन क्लासिफिकेशन। हमारे भी कंट्री में अलग अलग राज्यों में कोपेन क्लासिफिकेशन दिया हुआ है। इसमें इन्होंने क्या महत्व दिया है, इन्होंने जो स्थानीय जो लोकल वनस्पति है उसको मौसम की सबसे ज्यादा अभिव्यक्ति कही है। हालांकि कोपेन ने जलवायु का जो क्लासिफिकेशन है, क्लाइमेट क्लासिफिकेशन, इसकी, इसके लिए बारिश और टेम्परेचर, रेन और जो टेम्परेचर है उसको भी महत्व दिया, लेकिन ज्यादा इसने जो वनस्पति है वहां की उसको दिया है। और कोपेन के अकॉर्डिंग जो डिवीजन कर रखे हैं उसको देख लेते हैं हम। यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कोपेन क्लासिफिकेशन के अनुसार इन जिलों में कौन सा क्लाइमेट है, या फिर जिले दे दिए जाएंगे या फिर कोपेन का क्लासिफिकेशन दे दिया जाएगा। एक एक करके हम समझ लेते हैं, आपको इजी हो जाएगा। देखिए एक है जो जैसलमेर, ये वाला एरिया, ये ये जो एरिया है ये पहला क्लासिफिकेशन है, ये है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। अभी बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू क्या है वो चैनल पे सब अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा या आपको पता होगा, तैयारी कर रहे हैं सीरियसली। ये पहला क्लासिफिकेशन है जिसमें ये जिले आते हैं। दूसरी बात करें तो दूसरा जो है बी एस एच डब्ल्यू, उसमें कौन से जिले आते हैं?
ये जो पोर्शन है, ये जो बताए हैं आपको अभी, बाड़मेर, बालोतरा, सांचौर, जालोर, सिरोही, पाली, ब्यावर, अजमेर, नागौर, डीडवाना, कुचामन, सीकर, चूरू, झुंझुनू, नीम का थाना, ये किसमें आते हैं? बी एस एच डब्ल्यू। ये कोपेन के क्लासिफिकेशन है सभी। तीसरा जो है C W G, C W G है, उसमें आते हैं ये वाला पोर्शन। सी डब्ल्यू जी की बात करें तो ये वाला पोर्शन आता है उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, शाहपुरा, बूंदी, कोटा का भी है एरिया, बारां, सवाई माधोपुर, केकड़ी, टोंक, करौली, गंगापुर सिटी है, नया जिला बना है, दौसा, जयपुर ग्रामीण, अलवर, खैरथल तिजारा, कोटपुतली, भरतपुर, डीग और धौलपुर। तो सबसे ज्यादा जो हमने पहले पढ़ा था वैसे ही इस क्लासिफिकेशन में सी डब्ल्यू जी है ये, इसमें ये जिले आते हैं। अब इसके अलावा एक और बच गया है ए डब्ल्यू, उसमें आते हैं फिर बाकी के जिले जो हमने अति आर्द्र पढ़े थे वो इसमें सी डब्ल्यू, ये ए डब्ल्यू है। और इसमें कौन से आते हैं? सलूम्बर, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और झालावाड़। ये जो पोर्शन है ये ए डब्ल्यू में आता है। तो ये कोपेन के क्लासिफिकेशन है चार तरीके के, इनको आप जरूर देखिएगा। ये जिले वाइज याद कर लीजिए, कोपेन के क्लासिफिकेशन नाम ध्यान रख लीजिएगा। यहां से एक मिनिमम नहीं तो दो या तीन क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और कोई भी कंफ्यूजन है, क्वेरी है तो डिस्कस कर लेंगे, पूछ लीजिएगा कोई भी बात हो। एक क्वेश्चन यहां से पूछा जाता है कई बार, आंधियों के नाम, जो आंधियां हैं उनका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो देखिए जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है जो अब तक पूछे गए हैं, धरोड़, लकाव, आगुणी, कई बार पिछवाई या कई बार आथुणी दे दिया जाता है। ये निम्न में से क्या है, ये किस चीज के नाम है या फिर ये क्या है। तो ये जो उत्तर की ओर आने वाली आंधियां हैं, उत्तरा, उत्तरा, धरोड़, धरादू, धराऊ, दक्षिण की ओर जो आंधी है उसको लकाव, पूर्व की ओर आने वाली है इनको ये नाम, और पश्चिम की ओर, तो ये आंधियों के नाम है। कई बार यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, हमेशा नहीं पूछा जाता लेकिन पूछा जाता है और ये आपके एग्जाम में सिलेबस में भी है। एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है पहाड़ियों का, कई बार एक और कई बार दो क्वेश्चन भी पूछ ले जाते हैं आपसे यहाँ से पहाड़ियों के, तो इसको भी आपको थोड़ा सा सीरियसली लेके करना है, पहाड़ियों वाला है जो, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे हर्ष पर्वत कहाँ पे अवस्थित है, ये क्वेश्चन पूछा गया पहले बहुत बार। हर्षनाथ की पहाड़ियां कहाँ पे हैं, बीजासन पर्वत मांडलगढ़ भीलवाड़ा, चिड़िया टुक की पहाड़ी कहाँ है, बीठली बीठड़ी कहाँ पे है, ये तारागढ़ अजमेर, सुंदा पर्वत का भीनमाल जालोर, इस पर्वत पे सुंदा माता का मंदिर भी है। इसको राजस्थान, यहाँ राजस्थान का पहला रोपवे लगाया गया था, दूसरा रोपवे उदयपुर में लगाया था। तो जो पहाड़ियां हैं ये आपको यहाँ से देखनी है। मुकुंदवाड़ा, कोटा व झालावाड़ जो मुकुंदरा हिल है, तो एक पहाड़ियों का पूछा जाता है और इनको आप जरूर ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन पूछा जाता है लिफ्ट का, कई बार पूछ लिया जाता है कि इसका पह-, पहले नाम ये था, अब नया नाम क्या कर दिया, या तो ये पूछा जाता है या फिर ये लिफ्ट किस जिले में है। तो ये गंधेली सा-, साहावा लिफ्ट था जिसका चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर कर दिया, ये हनुमानगढ़ चूरू झुंझुनू में है। बीकानेर लूणकरणसर लिफ्ट है, ये कंवरसेन लिफ्ट कर दिया, ये गंगानगर बीकानेर में है। गजनेर लिफ्ट है, ये पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट नहर कर दिया, बीकानेर नागौर में है। बागड़सर लिफ्ट नहर है, ये बीकानेर में है। कोलायत लिफ्ट नहर है, ये डॉक्टर करणी सिंह लिफ्ट कर दिया, बीकानेर जोधपुर में है। फलौदी लिफ्ट है, गुरु जम्भेश्वर जलो उत्थान योजना कर दिया इसका नाम, ये जोध जोधपुर बीकानेर जैसलमेर में। पोखरण लिफ्ट नहर, इसका क्वेश्चन पूछा जाता है, जयनारायण व्यास लिफ्ट कर दिया, जैसलमेर जोधपुर में है। तो आपको आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। और अगला जो टॉपिक लाएंगे, या तो इनके जो टॉपिक रह गए हैं कुछ और वो कवर कर करवाएंगे, या फिर जो पिछ-, पिछले एक साल का करंट अफेयर्स है वो तो आपको देखने को मिलेगा जल्दी ही। नेक्स्ट जो है कुछ इंपॉर्टेंट इरिगेशन प्रोजेक्ट्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। एग्रीकल्चर आपके सिलेबस में है तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्रीकल्चर का भी, तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। एग्रीकल्चर का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ये मिस हो गया है तो कोई ना, all the very best, good luck, thank you very much. Next lecture में करवा देंगे जो बच गया है, काफ़ी लेंथी हो गया है ये। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you very much.